Welcome again guys to our YouTube channel the Weirdoss. जैसे हमने अलजेब्रा का हमने ये बताया था कि जो 25% रिड्यूस Syllabus कितना हुआ है, राइट, आपको क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है या फिर आप कौन-कौन से पोर्शंस आपको नहीं आने वाले, राइट, जो रिड्यूस हुआ है वो हम बता रहे। तो ये हमारा कैसा है, Geometry वाला पार्ट है, that is Maths 2 of SSC. So इसमें क्या आप देखोगे तो जो सिमिलैरिटी है, जो फर्स्ट चैप्टर है, इसमें जो property of three parallel lines and the transversal, ये जो वाला ये जो पार्ट है, और जो angle bisector of a triangle, ठीक है, ये जो दो थियोरम्स है इसके रिलेटेड और ये थियोरम्स आपको नहीं आएँगे फॉर एग्जाम, राइट। तो इसके रिलेटेड क्या था, प्रैक्टिस सेट आपका था 1.2 और प्रॉब्लम सेट 1, ठीक है। प्रॉब्लम सेट 1 में आप बोलोगे तो कौन सा, क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 9 और क्वेश्चन नंबर 10, ये क्वेश्चंस आपको नहीं करने हैं। यहाँ पे मैंने पेज नंबर भी लिखा है फ्रॉम 8 टू 11 एंड 28 टू 29, ठीक है, ये आपको नहीं करना है। इसके बाद आप देखोगे तो प्रैक्टिस 1.2 में आपको सब चीजें नहीं करनी है, कोई भी चीज आपको नहीं करना है सिवाय, सिवाय आपको क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 10, ठीक है, only question number 4 and question number 10 जो आपका प्रैक्टिस सेट 1.2 में है, यही आपको करना है। 4 और 10 के अलावा सारी चीजें आपको नहीं करनी है। तो इससे क्या पता चलता है कि जो सिमिलैरिटी में ये इंपॉर्टेंट थियोरम्स थे और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी थी, अब ये नहीं है तो जो वेटेज रहेगा वो किधर शिफ्ट हो गया, बाकी चीजों की तरफ शिफ्ट हो गया। तो यहाँ पे हमको ये भी ध्यान देना है कि जो भी बाकी जो थियोरम्स है, बाकी सारे जो टेस्ट्स है, राइट, उसको हमको बहुत ही ध्यान से पढ़ाई करनी है। So property of three parallel lines and the transversal and angle bisector of a triangle, इसमें प्रैक्टिस 1.2 में ओनली 4 एंड 10 आपको करना है, बाकी आपको चीजें नहीं करनी है। और प्रॉब्लम सेट में क्वेश्चन नंबर 8, 9 एंड 10 आपको नहीं करना है। ये पेज नंबर 8 टू 11 एंड 28 टू 29 ये है, आप उसको फोल्ड कर सकते हो, अपने हिसाब से मार्क कर सकते हो। इसी के साथ पाइथागोरस थ्योरम एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे जो एप्लीकेशन ऑफ पाइथागोरस थ्योरम है ये आपको नहीं आएगा। तो इसके रिलेटेड जो प्रैक्टिस सेट था आपका 2.2 वो भी आपका क्या हो गया, कैंसिल हो गया। और साथ ही साथ प्रॉब्लम सेट 2 में आपके जो क्वेश्चन नंबर 1 है उसका जो सब क्वेश्चन 6 है वो भी क्या हो गया आपका, कैंसिल हो गया। और उसी के साथ ही जो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 8, 9, 12, 17, 18, ये सब के सब आपके क्या है, कैंसल्ड है। और यहाँ पे ये पेज नंबर आप देख सकते हो 40 से लेके 42 ये पेज नंबर है। सो बेसिकली पाइथागोरस थ्योरम में आपका ये पार्ट कैंसिल हो चुका है, एप्लीकेशन ऑफ पाइथागोरस थ्योरम, और ये सारे क्वेश्चंस आपके नहीं आने वाले।
ठीक है? Then circle circle is one of the most important chapter ठीक है? सर्कल में जो theorem of angle between the tangent and secant right ये जो थियोरम है, वो आपको नहीं आने वाला है। तो लाजमी सी बात है, अगर ये नहीं आने वाला है तो इसके रिलेटेड सारे जो क्वेश्चंस रहेंगे, जैसे कि प्रॉब्लम सेट थ्री हम जो सर्कल का बोलते हैं राइट क्वेश्चन नंबर वन का sub question seven right sub question seven ये नहीं आएगा, ठीक है? फिर question number thirteen question number fifteen question number sixteen question number eighteen question number twenty two question number twenty four right आप देख सकते हो यहाँ पे पेज नंबर भी मैंने लिख के रखा है, ठीक है? सेवेंटी सिक्स और एटी टू तो ये तीन चैप्टर आपके फ़र्स्ट पार्ट के हो गए। उसके बाद आप देखोगे तो ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन में कोई भी चेंज नहीं है गाइस कोई भी चेंज नहीं है। जिस तरह से आपका अरिथमेटिक प्रोग्रेशन राइट और प्रोबेबिलिटी एल्जेब्रा में मैं बात कर रहा हूँ, उसमें कोई चेंजेस नहीं था। उसी तरह से ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन में कोई भी चेंजेस नहीं है और ना ही ट्रिग्नोमेट्री में चेंजेस है राइट वो आपको पूरा पढ़ना है राइट हमने एल्जेब्रा का वीडियो भी पोस्ट किया है प्रॉपरली लिख के कि क्या चीज़ें ज़रूरत है, क्या चीज़ें ज़रूरत नहीं है, वो आप देख सकते हो, ठीक है? तो ये हो गया सर्कल के बारे में, उसके बाद आएँगे हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जो स्लोप ऑफ़ लाइन है, ये आपको नहीं आएगा। तो उसी के अंदर प्रैक्टिस सेट जो फाइव पॉइंट थ्री राइट वो आपको नहीं आने वाला है राइट तो प्रॉब्लम सेट जो फाइव था, वो भी नहीं आएगा। तो प्रॉब्लम सेट फाइव में क्या क्या चीज़ें नहीं आएगी राइट क्या क्या चीज़ें नहीं आएगी? प्रॉब्लम सेट फाइव में आपका क्वेश्चन नंबर वन का sub question four sub question four आपका नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर टू नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन टेन और ट्वेंटी टू ये भी आपके नहीं आएँगे। Page number one hundred and seventeen to one twenty one ठीक है? तो ये है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में राइट हमको ध्यान देना है। जब भी यहाँ पे मैंने यहाँ पे कंसेप्ट लिखा है और उसी के रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं, जो आप जो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, आप पढ़ाई कर रहे हो तो बट then to आपके बेनिफिट के लिए हमने उसको प्रॉपरली अच्छे से लिख के दिया है आपको, ठीक है? राइट उसी के साथ ही हम देखेंगे तो मैंने बताया आपको कि ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर आपको पूरा पढ़ना है, ठीक है? Then mensuration की जब बात करेंगे तो मेंसुरेशन में आपको सेगमेंट ऑफ़ सर्कल आपको पूरा पढ़ना है। सॉरी सेगमेंट ऑफ़ सर्कल आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है? एक्सट्रीमली सॉरी आपको सेगमेंट ऑफ़ सर्कल नहीं पढ़ना है। तो उसी के रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है आपके राइट जैसे क्वेश्चन नंबर टेन हो गया प्रॉब्लम सेट में वो आपको नहीं पढ़ना है और प्रैक्टिस सेट 7.4 ये आपको नहीं पढ़ना है और आपको नहीं करना है ये। तो पेज नंबर 156 से 159 सो बेसिकली ये पूरा पार्ट था about the geometry SSC standard tenth so similarity में वंस अगेन यहाँ पे पैरेलल लाइंस, ठीक है, three parallel lines and the transversals and angle bisector theorem, right, triangle, इसको पकड़ के और इसके सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस सेट 1.2 प्रॉब्लम सेट 1, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 9 10 ये नहीं करना है। हाँ, करना क्या, ध्यान देना गाइस, करना यहाँ पे ये जब मैं प्रैक्टिस 1.2 बोलता हूँ तो यहाँ पे 4 और 10 आपको ध्यान देना है, ये आपको करना है, ठीक है। फिर पाइथागोरस थ्योरम में एप्लीकेशन ऑफ पाइथागोरस थ्योरम, तो प्रैक्टिस सेट 2.2 नहीं करना है। प्रॉब्लम सेट 2 में आपका क्वेश्चन नंबर 1 का 6 आपको नहीं करना है, 8 9 12 17 18 ये आपको नहीं करना है। फिर आपका theorem of angle between tangent and secant, ये सर्कल में, ये आपको नहीं पढ़ना है, तो उसके हिसाब से क्वेश्चन नंबर 1 का सब क्वेश्चन 7, क्वेश्चन नंबर 13, 15, 16, 18, 22, 24 ये आपको नहीं करना है। ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन पूरी तरीके से आपको आने वाला है, तो उसको बहुत अच्छे से आपको पढ़ाई करनी है। फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आप देखोगे तो स्लोप ऑफ लाइन ये आपको नहीं पढ़ना है, तो इसका रिलेटेड जो प्रैक्टिस सेट आपका 5.3 है वो नहीं पढ़ना है। और प्रॉब्लम सेट 5 में क्वेश्चन नंबर 1 का सब question fourth, question number 2, 9, 10, 22 ये आपको नहीं करना है, ठीक है। फिर ट्रिग्नोमेट्री मैंने बताया पूरा करना है, एंड उसी के साथ आपका मेंसुरेशन जो आपका लास्ट चैप्टर है इसमें आपको सेगमेंट ऑफ सर्कल आपको ये कंसेप्ट नहीं पढ़ना है, तो इसके रिलेटेड, इसके related problem set question number 10 और प्रैक्टिस सेट 7.4 ये भी आपको नहीं पढ़ना है, ये आपके पेज नंबर है। सो होप अगर गाइस आपको ये पसंद आया वीडियो तो do like share and subscribe, and बाकी बच्चों से भी आप शेयर कीजिए इन्फॉर्मेशन, और ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए और बाकी वीडियोस के लिए do subscribe our channel and give us the genuine feedback. Thank you guys, thank you.